Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, इस वीडियो में मैं आपको कुछ स्टेट्स जैसे कर्नाटका, राजस्थान, एमपी इनकी counseling के बारे में अपडेट दूंगा। साथ ही साथ हम ये भी चर्चा करेंगे कि एमसीसी की counseling का latest update क्या है। तो मैं आपको बता दूं कि State Quota counseling के लिए मोस्टली स्टेट अपना registration स्टार्ट कर चुके हैं और जिनका अभी तक registration स्टार्ट नहीं हुआ है जैसे महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा, जे एंड के, त्रिपुरा, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड और वेस्ट बंगाल, तो इनके registration अभी जल्दी स्टार्ट हो जाएंगे। इनके अभी registration ही होंगे। first round का अलॉटमेंट एमसीसी के first round के अलॉटमेंट के बाद ही होगा। ऐसा संकेत मध्य प्रदेश, त्रिपुरा और जे एंड के ने भी दे दिया है। एमपी के registration 22 दिसंबर से स्टार्ट हो चुके हैं। इसके नोटिस के अनुसार अभी registration होंगे। बाकी counseling शेड्यूल सुप्रीम कोर्ट में जो रिजर्वेशन के रिगार्डिंग केस है उसका फाइनल डिसीजन आने के बाद ही जारी होगा। तो मैं आपको यहां बता दूं कि एमपी स्टेट एक सेमी ओपन स्टेट है। यहां अदर स्टेट कैंडिडेट admission तो ले सकते हैं, लेकिन पहले एमपी स्टेट के कैंडिडेट को seat अलॉट की जाएंगी, उसके बाद अगर seat वैकेंट रहती हैं तो उन सीटों पर अदर स्टेट कैंडिडेट एलिजिबल होंगे। यहां first round में registration करना होगा और other state candidate second round से एलिजिबल हैं यहां के लिए। First round only MP state candidate के लिए होता है। तो ये एक एमपी स्टेट के लिए जानकारी है। बाकी इसकी वेबसाइट dme.mponline.gov.in है। इस पर यह पूरा प्रोसीजर दे रखा है कि आपने कैसे registration करना है, एडवाइजरी दे रखी है, परफॉर्मा दे रखे हैं, तो आप यहां से देख सकते हैं। अगर आपको registration में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो इसमें सब कुछ वेबसाइट पर सैंपल दिया गया है, तो उसके अकॉर्डिंग आप registration इसमें कर सकते हैं। अब बात करें हम कर्नाटका स्टेट की, तो कर्नाटका स्टेट में केई की वेबसाइट प्रॉपर काम नहीं कर रही थी, इसलिए इस कारण से registration की लास्ट डेट 27 दिसंबर तक एक्सटेंड कर दी गई है। अब बात करें राजस्थान स्टेट की, तो राजस्थान स्टेट की लास्ट डेट 27 दिसंबर है। मैंने स्टेप बाय स्टेप का वीडियो अपलोड किया था, उसमें बताया था कि जिन बच्चों की इनकम ढाई लाख से कम है उनको एक इनकम सर्टिफिकेट अपलोड करना होता है registration के साथ ही साथ। तो इनकम सर्टिफिकेट वैसे तो चार पेज का होता है, लेकिन आजकल लेटेस्ट वन पेज का भी इनकम सर्टिफिकेट है, आप वो भी अपलोड कर सकते हैं। अगर आपने चार पेज का बनवा लिया है तो उसमें फर्स्ट पेज भी अपलोड कर सकते हैं उसका, या फिर चारों पेजों का एक सिंगल फाइल बना के वो भी अपलोड कर सकते हैं। तो ये आपकी सुविधा के लिए है। लेकिन आपको जब counseling अथॉरिटी के सामने आपको डॉक्यूमेंट्स से वेरिफिकेशन करवाने होंगे admission के बाद, तब आपको ये प्रोड्यूस करना होगा इनकम सर्टिफिकेट। तो आप एक पेज वाला सर्टिफिकेट भी अपलोड कर सकते हैं, क्योंकि काफी सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे थे इस प्रकार से।
तो ये राजस्थान स्टेट के बारे में जानकारी है। अब बात करें हम counseling की, एमसीसी की counseling कब तक स्टार्ट होगी, इसकी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन क्या है। तो फोर्डा की तरफ से काफी कोशिश की जा रही है, अभी सभी पॉलिटिकल पार्टीज को भी लेटर लिखा है जिसमें इस मैटर को पार्लियामेंट के शीतकालीन सत्र में उठाए जाने के लिए भी रिक्वेस्ट की गई है। मगर ऐसा लग रहा है कि ये 6 जनवरी की हियरिंग के बाद ही स्टार्ट होगी। लेकिन इतना जरूर है कि अभी 6 जनवरी को कंफर्म डिसीजन आ जाएगा। government और सुप्रीम कोर्ट इसको आगे नहीं खींच सकते, क्योंकि इसके बारे में ऑलरेडी काफी सारे प्रोटेस्ट हो चुके हैं। तो government को भी ये पता है कि अब इस मैटर को आगे नहीं खींचा जा सकता। 6 जनवरी को कंफर्म डिसीजन होगा और एक दो दिन बाद, 6 जनवरी के एक दो दिन बाद में एमसीसी की counseling स्टार्ट हो जाएगी। एमसीसी की counseling स्टार्ट हो जाएगी तो स्टेट्स के तब तक registration सभी स्टेट के हो चुके होंगे, उसके बाद स्टेट की counseling स्टार्ट हो जाएगी। तो ये एक लेटेस्ट अपडेट था State Quota counseling के बारे में, एमसीसी के बारे में। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।